शुक्ला एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं GAYATRIeducationclasses में। आज से हम CSIR-NET Mathematical Science के लेक्चर से शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हमने सब्जेक्ट लिया है रियल एनालिसिस और ये प्रिपरेशन रहेगी 2024-25 की। ठीक, लेक्चर नंबर है हमारा 1। हम जो चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं वह है सेट थ्योरी एंड काउंटेबिलिटी। पर हम इसमें उस तरीके से नहीं पढ़ने वाले हैं कि हम आपको सेट फिर सेट की डेफिनेशन नहीं, वो सारी बातें करेंगे, लेकिन थोड़ा आज अलग लेवल से स्टार्ट करेंगे। हम शुरुआत करेंगे जिन टॉपिक्स को वो ये रहे। पहला index set, family of index set, union of n sets, intersection of n sets और generalise form of De Morgan's law. ये हमारे पास आज के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। चलिए इन पे सीधे बात करते हैं। अच्छा, इससे पहले कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर याद से क्लिक करिएगा, ठीक। और शेयर और लाइक और कमेंट, ये तीन आपके काम हैं। चलिए देखिए, हम शुरू करते हैं इंडेक्स सेट। क्या होती है इसकी डेफिनेशन? इसकी डेफिनेशन पे बात करते हैं। बहुत ही सिंपल डेफिनेशन हमारे सामने इसकी दी गई है। The index set is the set that is distinguished by that is distinguished by attaching subscripts, है ना, सबस्क्रिप्ट्स लिख ले रहे हैं अपन, by attaching subscripts numbers, ठीक है ना। इसे कहते हैं इंडेक्स सेट की डेफिनेशन। या फिर आगे और ये भी लिख देते हैं साथ में, है ना, जिनको दिक्कत ना हो। इंस्टेड ऑफ, अभी तक हम क्या यूज करते थे जब एक दो सेट हुआ करते थे, using different letters such as, है ना, तो हमारे पास कैसे रहेंगे इंडेक्स सेट में, ए वन, ठीक, A two, A three, A four, A five, दिख रहा है आपको। जहां पे where, where 1 2 3 4 and 5 are called the indices, इन्हें क्या कहा जाता है, इंडाइसेस कहा जाता है, ठीक। एंड सेट ना, या फिर सीधे लिखें हम इंडेक्स सेट आई, हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सारे नंबर का सेट, इसी को क्या कहा जाता है, index set, where 1 2 3 4 5 are elements of index set, ठीक, and in symbol they are represented by स्मॉल आई किससे रिप्रेजेंट करते हैं? स्मॉल आई, यानी कि यदि मैं ऐसा लिख रहा हूं there is some I from this capital set I, ठीक, तो इसके जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? स्मॉल आई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये एक सिंपल सी डेफिनेशन है किसकी? इंडेक्स सेट। यदि आपके पास इंडेक्स सेट है तो इंडेक्स सेट से आपको नंबर्स को इस्तेमाल करना होता है, उस नंबर के जरिए आप सेट्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके बजाय जो हम पहले यूज करते थे कौन से लेटर्स है ना, कि ए बी सी डी बजाय हम क्या यूज करेंगे, A one A two A three. तो ये जो सब स्क्रिप्ट में नंबर लिखे हुए हैं ये हमारे इंडेक्स सेट से नंबर लिए गए हैं और ये सारे के सारे नंबर क्या कहलाते हैं? इंडाइसेस कहलाते हैं। अच्छा देखिएगा जरा, है ना, जल्दी जल्दी कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स हैं ये। फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट, अब ये क्या होता है देखिए, let A be any set indexed और लेबल्ड, है ना, लेबल्ड भी लिख सकते हैं, labelled by means of elements of index set. Index set को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपन? आई, ठीक। Then family of, अभी परेशान मत होइए, जिन्हें नहीं समझ में आया उन्हें अभी एग्जांपल में समझ में आएगा, पहले दो एग्जाम, दो डेफिनेशन समझ लीजिए। Then family of index set is given by, family of index set कैसे लिखी जाएगी इस तरीके से, है ना, A I such that I belongs to capital I, ये हमारा इंडेक्स सेट है। या फिर इसको लिखने का एक और तरीका होता है ए आई, ठीक, यहाँ पे, और I belongs to capital I index set. ये हमारा क्या होता है, फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट। तो फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ती है, इंडेक्स सेट की जरूरत पड़ती है। इंडेक्स सेट में सिर्फ क्या होते हैं, इंडाइसेस होते हैं, ठीक, ताकि हम उससे इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाए। आपने देखे होंगे इस तरीके के नोटेशंस, ठीक। तो अब इसी पे बात करते हैं। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल नंबर वन, आपके पास इंडेक्स सेट आई दिया हुआ है कितना, one five nine, then family of index set कितना होगा, तो है ना, ये देखा जाए आपको गिवन है, गिवन है I is equal to कितना, वन फाइव और नाइन। तो जो आपके पास फैमिली आएगी है ना, फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट, तो सभी के दिमाग में ये बात आ गई होगी कि फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट में कौन आ जाएगा, ए वन, ए फाइव और ए नाइन। ये आपने क्या निकाल दिया, फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट, है ना। इस तरीके से काम करता है। थोड़ा और इसको जरा बड़े पैमाने पे यदि सॉल्व करें तो अब देखिए इंडेक्स सेट कैसे काम करता है। सबसे पहले let F be a set of sets, ठीक, यानी कि एफ कोई सेट है और वो एक ऐसा सेट है जिसके अंदर भी अपने आप में क्या है, सेट है। तो अपन we use example, to understand. ठीक, अपन एक एग्जांपल लेते हैं। मैंने, है ना, सपोज मैंने लिया लेट, हमारे पास जो एफ है इसके अंदर ये एक सेट है अपने आप में, ये क्या है, एक सेट है। मैं इसके अंदर भी एलिमेंट्स ले रहा हूँ, वो एलिमेंट्स भी कैसे हैं, सेट है ना, सेट ऑफ सेट्स। तो ये वन कॉमा टू, ठीक, two comma three comma four five और सिक्स, ठीक। तो दिख रहा होगा सेट ऑफ सेट्स है ना, इसी को कहा गया है। अच्छा, अब क्या बोल रहा है, उसका क्या निकालना है, यूनियन, यानी कि आपको यूनियन ऑफ एफ निकालना है। अब जा सुनिएगा, यहाँ पे एक चीज और ध्यान से देखा जाए, सपोज कर लो आप कि ये वाला सेट x है, है ना, x1, ये वाला सेट x2 है और ये वाला सेट क्या है, x3 है। तो आपसे बोला जा रहा है कि यूनियन ऑफ एफ निकालने का मतलब ये है कि आपको इसके जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबका क्या निकालना है, यूनियन x1, x2 और x3। मेरे ख्याल से बहुत ही साधारण बात मैंने अभी लिखी है। इससे आपको क्या मिल जाएगा, इससे आपको इंडेक्स सेट I मिल जाएगा। अच्छा, देखा जाए तो आई इंडेक्स सेट है तो किस तरीके से मिलेगा x1, x2 और x3 का यूनियन। तो इन सब का यूनियन मैं जैसे ही लूंगा तो मुझे मिल जाएगा वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। तो ये हमने जो निकाला ये हमारे पास कौन सा सेट आ गया, ये हमारे पास इंडेक्स सेट आ गया। ठीक, इंडेक्स सेट के बाद हमें क्या निकालना होगा, हमें फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट निकालना है। क्या निकालना है हमें, फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट, और उसको टेबुलर फॉर्म में लिखना है। तो देखिए फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट हमारे पास क्या आ जाएगा भाई साहब, सारे नंबर्स ए वन इसके सबस्क्रिप्ट में आ जाएंगे, A two, A three, A four, A five और ए सिक्स। ठीक, तो देखिए इस तरीके से इंडेक्स सेट काम करता है कि एक तो पहले सेट्स है ना, सेट के सेट होते हैं, उन सेट में से भी उनका यूनियन होता है, उस यूनियन से इंडेक्स सेट निकल के आता है, और उस इंडेक्स सेट की जब मैं फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट बनाने की कोशिश करता हूँ तो ये सारे सबस्क्रिप्ट मिलकर हमें इतने सेट दे देते हैं। इसी को क्या कहा जाता है, फैमिली ऑफ इंडेक्स सेट। ठीक, अलग अलग तरीके हैं, तो जितना हो सकता है मैं उसको आपको अंदर की ओर ले जाता जा रहा हूँ। हमें टेबुलर फॉर्म में लिखना था, हमने टेबुलर फॉर्म में लिख के दिखा दिया। अच्छा, आगे देखिए, यूनियन ऑफ मैनी सेट्स यदि हमें निकालना है तो इसके लिए डेफिनेशन क्या है, let A one, A two, A three dot dot A N are the sets. ये क्या है अपने आप में सेट्स हैं। ठीक, then union is given by, तो इनके यूनियन को कैसे लिखा जाएगा, तो इनके यूनियन को लिखने का तरीका होगा A one union A two union A three ना union dot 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 union A N, इस तरीके से लिखा जाएगा, है ना। अच्छा, एक और तरीका है इनको लिखने का, कैसे लिखा जा सकता है कि ये मैंने लिखा यूनियन और आयोटा बराबर, आयोटा बोल रहा हूँ sorry, I is equal to one two कहाँ तक एन, वन से लेके कहाँ तक जा रही है वैल्यू एन तक, ठीक। और यहाँ पे क्या लिख दूंगा ए आई, इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। अच्छा, इसको यदि मैं आपको लिख के दिखाऊं किसमें, इन सेट बिल्डर फॉर्म, इसको सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखेंगे। अच्छा, जिसको ये याद नहीं आ रहा है कि यूनियन ऑफ सेट्स है ना, तो याद होगा आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है, है ना, क्या कि union of two sets A and B, ठीक, याद होगा आपको इसको किस तरीके से परिभाषित किया जाता था या डिफाइन किया जाता था, is defined as set of all those x which are in either A or B or both, ठीक, जो कि या तो ए में हो या तो बी में हो या तो दोनों में ही, यानी कि दोनों के कॉमन रीजन में हो। इस तरीके के डेफिनेशन को ही हम क्या बुलाते थे, यूनियन ऑफ सेट्स, वेयर, या फिर ऐसे लिख देते हैं both the union of sets is denoted by, कैसे डिनोट करते थे, ए यूनियन बी। इतनी बात सबको याद आ रही होगी, ये उसकी डेफिनेशन थी, आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी हुई है, है ना। वेयर ये जो सिंबल था, where the symbol is use to denote, है ना, is use to denote union, ये किसको डिनोट करता था, यूनियन को डिनोट करता था, है ना। अच्छा, तो हम इसको सिंबलिक फॉर्म में जब लिखते थे, इन सिंबल we right, कैसे लिखते थे हम इसको कि साहब ए यूनियन बी को सेट बिल्डर फॉर्म में इन सिंबल फॉर्म में लिखने का तरीका होता था all those x which are in either A और बीच में और लगाया करते थे और इन बी, इस तरीके से लिखा जाता था, ठीक। कहीं ना कहीं तो पाया जाता है, पर यहाँ पे तो एन सेट्स हैं, तो यहाँ पे कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पे लिखा इस तरीके से जाएगा भाई साहब कि एक्स है ना बिलोंग्स टू कहाँ पे, A I, x belongs to A I, इस तरीके से, या फिर थोड़ा और ढंग से यदि लिखें, देखिए है ना, ऑल एक्स सच that कि ये सारे के सारे एक्स किसके होने चाहिए, आई में होने चाहिए, for at least one set, for at least one set, यहां पे लिख दे रहा हूं फॉर ईच आई की वैल्यू कहां से लेके कहां तक, एक से लेके एन तक में, कहीं ना कहीं तो पाया जाएगा, है ना। फॉर एटलीस्ट कम से कम किसी एक सेट के अंदर तो ये एक्स पाया ही जाएगा। इसको और यदि शॉर्ट में लिखना है तो और कैसे लिखा जा सकता है, all those x which are in A I for any I belongs to capital I, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो ये नोटेशंस आपको पता होना चाहिए ना, मैं पहले नोटेशंस क्लियर करते जा रहा हूँ, आशा करता हूँ ये सब आपने पढ़ा हुआ है, है ना। तो मैं तो सिर्फ क्लियरिटी देता जा रहा हूँ कि हाँ भैया हमने पढ़ा, हमें ये नोटेशंस भी अच्छे से पता है ताकि हम क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व कर पाएँ, है ना। तो ये है भैया सिंबल फॉर्म में इस तरीके से लिखा जाता है। अच्छा, ऑल्सो यहाँ पे एक चीज़ और देख लो क्या कि सपोज यदि एक्स याद आ रहा होगा ए यूनियन बी में बिलोंग कर जाए तो हम क्या लिखते थे, कि एक्स ए में होगा या तो एक्स बी में होगा, कहीं ना कहीं तो होगा। लेकिन वहीं पे है ना, यदि एक्स बिलोंग ना कर रहा हो ए यूनियन बी में, तो हम क्या बोलते थे, हम बोलते थे तो एक्स उस समय ना तो ए में होगा और उस समय ना तो बी में होगा, यानी कि कहीं नहीं होगा, ए और बी में तो हो ही नहीं सकता। ठीक, तो इन बातों का भी हमें ध्यान रखना जरूरी है। ठीक, आशा करता हूँ मैं ज़्यादा तेज नहीं चल रहा हूँ, यदि ज़्यादा तेज चल रहा हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। ठीक, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सारी बातें हमें पता है, ये सारी बातें हमें पता है। चलिए देखिए, जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है आपके सामने, क्या union of n comma minus n दिख रहा होगा, है ना। यहाँ पे ये क्या है, सेट ऑफ टू एलिमेंट्स है, एक सेट है जिसमें कितने एलिमेंट्स दिए गए हैं, दो एलिमेंट्स। तो ऐसे कितने सेट बनेंगे उन सब का यूनियन लेना है, और यूनियन में जो एन है वो क्या है, नेचुरल नंबर। तो देखा जाए मैं सबसे पहले नेचुरल नंबर क्या लूंगा, वन, तो मुझे मिल जाएगा वन कॉमा माइनस वन। फिर यूनियन मुझे अगला मिल जाएगा टू कॉमा माइनस टू, अगला मिल जाएगा भाई साहब थ्री कॉमा माइनस थ्री। इस तरीके से मुझे यूनियन मिलते चले जाएंगे, है कि नहीं। अच्छा, अब देखा जाए तो इस सबको मैं क्या लिख सकता हूँ, यदि आप इसको समझ पा रहे हैं तो हमारे पास सारे इंटीजर्स आ गए, सारे के सारे इंटीजर आ गए, लेकिन जीरो नहीं आ सकता क्योंकि नेचुरल नंबर लिए रहे हैं। यानी कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ऑल इंटीजर्स माइनस जीरो, हाँ है ना। या फिर इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, कई लोग ऐसे नोटेशन है ना, ये z माइनस जीरो, इसको भी z माइनस जीरो ही पढ़ते हैं। या फिर आप इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, स्टार z स्टार, जिसको क्या कहा जाता है, set of all non zero integers, ठीक, ये भी बोल देते हैं। तो बोलने बोलने के तरीके हैं अलग अलग लैंग्वेज, आप इनमें से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए यूनियन इतनी आसानी से इसका सॉल्व हो गया। हमें सेट ऑफ इंटीजर मिल रहा था, बस उसमें से क्या रिमूव हो गया है, जीरो रिमूव हो गया है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, देखिए छोटा सा क्वेश्चन है। अब यहाँ पे ऊपर बार लगा, अपन ने प्रोबेबिलिटी पढ़ी हुई है ना, इसका मतलब होता है कॉम्प्लीमेंट, ठीक। आगे जहाँ पे हमें जरूरत पड़ेगी तो मैं इसकी डेफिनेशन भी ले लूंगा, ठीक। मैं ये मान के चल रहा हूँ इतना तो हमें पता है कॉम्प्लीमेंट, ये क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट। अच्छा, कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है कि भैया ये चीज यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। देखो बता दे रहा हूँ, सपोज ये कोई सेट है, याद आ रहा होगा, ये सेट आपके पास ए है, तो ये वाला यदि सेट ए है तो ए के अलावा बाकी सब जो यूनिवर्सल सेट में होता है वो कहलाता है ए का कॉम्प्लीमेंट, याद आ गया होगा, ठीक। यदि वो ए में है तो ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं हो सकता, और यदि वो ए कॉम्प्लीमेंट में है तो ए में नहीं हो सकता, दोनों डिसजॉइंट सेट होते हैं। देखिए तो यहाँ पे बात करते हैं इसको सॉल्व करना है, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिए इसकी वैल्यू निकालने के लिए आप देखो एक्स आपको क्या दिया गया है, इंटीजर, आपको एक्स क्या लेना है, इंटीजर। तो मैं यहाँ पे डॉट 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 लगा रहा हूँ, ठीक। अब बताइएगा कोई भी एक इंटीजर ले लीजिए, मान लीजिए मैंने इंटीजर ले लिया पहले तो माइनस वन, ठीक, और ये ओपन इंटरवल है, ये कौन सा इंटरवल है, ओपन इंटरवल।
ये ओपन इंटरवल दिया हुआ है, तो परेशान मत हो जाइएगा कि आप कुछ और समझ लें इसको। ये ओपन इंटरवल दिया हुआ है, तो जैसे इंटीजर है तो मैंने डॉट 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 बहुत सारे इंटीजर होते हैं, मैंने एक सिंपल सा इंटीजर लिया माइनस वन, तो माइनस वन यहाँ रखूंगा तो यहाँ पे क्या मिलेगा, जीरो। यदि जीरो रखूंगा, है ना, और यूनियन भी लेते जाना है, और यूनियन भी लेते जाना है। अच्छा जीरो लूंगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन। अच्छा वन लूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा टू एंड सो ऑन, इस तरीके से चलता जाएगा। लेकिन इन सबके ऊपर क्या लगा हुआ है, कॉम्प्लीमेंट। इन सबके ऊपर क्या लगा हुआ है, कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है। अच्छा अब जरा ध्यान से देखिए आपको क्या लगता है यहाँ पे क्या आ गया। मैं यहाँ पे एक लाइन लिख रहा हूं कि set of real numbers excluding, excluding integers, इस तरीके से लिख दिया। ध्यान से देखिए सारे के सारे रियल नंबर आ रहे हैं, सारे के सारे रियल नंबर आ रहे हैं, लेकिन क्योंकि ये ओपन ब्रैकेट है तो ओपन ब्रैकेट है यानी कि माइनस वन और जीरो इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन उसके बीच के सारे नंबर इंक्लूडेड है। ऐसे ही जीरो और वन के बीच के भी सारे नंबर इंक्लूडेड है। तो कौन इंक्लूडेड नहीं है, इंटीजर्स इंक्लूडेड नहीं है। तो जो इंक्लूडेड नहीं होता उनके लिए क्या वर्ड यूज होता है, एक्सक्लूडेड। तो भैया सारे रियल नंबर, लेकिन उनमें से क्या हटा दिया गया, इंटीजर्स, और इनका हमें क्या लेना है, कॉम्प्लीमेंट। इनका हमें क्या लेना है, कॉम्प्लीमेंट। अच्छा तो हमें कॉम्प्लीमेंट लेना है तो कॉम्प्लीमेंट मतलब बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। क्या कि set of real number excluding integer बोल रहा था, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सिर्फ इंटीजर आ जाएगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, इंटीजर। यानी कि हमने जिस चीज को इसमें से ये लोग हटा रहे थे उसी चीज को हमने क्या ले लिया, हमारा आंसर ले लिया। ठीक, इसी को कहा जाता है कॉम्प्लीमेंट। तो ये आ गया हमारे पास सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स, है ना, दिख रहा होगा। आगे एक और चीज करते हैं, देखिए यूनियन को लिखने का एक और तरीका ना, तो एक और डेफिनेशन इसके साथ में ये भी बता दूं आपको, है ना, क्या कि, है ना, यूनियन ऑफ सेट्स के लिए, है ना, यूनियन ऑफ सेट्स के लिए क्या कि if I is an index set, है ना, हमें टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है, बहुत लंबी प्रिपरेशन है, और यदि आपको वीडियोस कंटिन्यूटी में चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे लिखिएगा और लाइक और शेयर याद से करिएगा। ठीक, if I is an index set and for each alpha belongs to I we have corresponding set A alpha, तो हमारे पास एक उसके करस्पॉन्डिंग सेट क्या होगा, ए अल्फा। Then क्या लिखेंगे, यूनियन ऑफ, है ना, अल्फा बिलोंग्स टू आई, यहाँ पे A alpha will be given by in set builder form x such that, है ना, इसको कैसे लिखेंगे, x is such that. Tension मत लीजिए, ये पर्टिकुलर एक करस्पॉन्डिंग सेट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक, इंडेक्स सेट से ही लिया हुआ है, लिखने के अपने अपने तरीके हैं। X belongs to A alpha for at least One set A alpha with alpha belongs to capital I, ठीक। तो इस तरीके से भी लिखा जाता है, ठीक। अच्छा, क्वेश्चन भी देख लेते हैं लगे हाथ। ये देखिए क्वेश्चन है ना, वही ए अल्फा वाले के लिए क्वेश्चन हमने यहाँ पे रखा। देखिए हमें क्या दिख रहा होगा यहाँ पे, फाइंड अल्फा है ना, ए अल्फा का यूनियन हमें निकालना है। क्या बोल रहा है, let the index set I with the interval. तो हमें इंटरवल दिया हुआ है फोर कॉमा फाइव है ना, ऑब्वियसली बात है फोर इंक्लूडेड है, फाइव एक्सक्लूडेड है, for each number alpha belongs to I, ठीक है, ओके। तो अल्फा हमें किसमें से लेना है, इसमें से लिखना है, है ना। तो अल्फा हमें इसमें से लेना है भैया कि जो अल्फा है वो बेसिकली कहाँ से कहाँ पे हो सकता है, फोर और फाइव, जहाँ पे आपको पता है फोर इंक्लूडेड है और फाइव एक्सक्लूडेड है, बाकी फोर और फाइव के बीच के सारे नंबर हैं अल्फा, ठीक है। अच्छा, तो फिर क्या बोल रहा है, ए अल्फा क्या होगा, find union of A alpha. तो देखिए सबसे पहले तो मुझे बताइए अल्फा सबसे पहले मैं क्या ले रहा हूँ, फोर है ना, स्मॉलेस्ट अल्फा है मेरे ख्याल से अपने आप में, ये सबसे स्मॉलेस्ट अल्फा है। अल्फा क्या ले रहा हूँ, फोर। तो बताइएगा यहाँ पे डेफिनेशन में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए फोर बराबर एक्स बिलोंग्स टू, सॉरी हाँ, एक्स आर रियल नंबर, जहाँ पे अल्फा की जगह कितना लिख दूंगा मैं, फोर, और इस तरीके से कर दूंगा ये काम, ठीक। अच्छा, इसका मतलब क्या होता है, इसको यदि डायग्राम में समझाऊं तो चार और छः के बीच के सारे नंबर, ठीक, यहाँ पे ब्लैक बॉल यानी कि इंक्लूडेड है, ठीक, तो ये सारे नंबर आ गए। अच्छा, अब जरा सुनिएगा भैया, चार और पाँच के बीच में तो बहुत सारे नंबर होते हैं। सपोज मैंने ले लिया अल्फा बराबर फोर पॉइंट सिक्स, क्या ले लिया फोर पॉइंट या फोर पॉइंट फाइव ले लो, फोर पॉइंट फाइव ले लो भैया, फोर पॉइंट फाइव ले लिया, तो बताओ क्या हो जाएगा, ए फोर पॉइंट फाइव, जहाँ जहाँ अल्फा मैं बस उतना ही कर रहा हूँ, x belongs to set of real numbers, ठीक, जहाँ पे आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव, फोर पॉइंट फाइव, ये इस तरीके से लिखेंगे। और इसका यदि नंबर लाइन में ड्रॉ करेंगे तो यहाँ तो फोर था, यहाँ कहीं हो रहा होगा आपके पास फोर पॉइंट फाइव, और ये फिर फाइव, और ये फिर क्या सिक्स, तो ये सारे नंबर आ गए, है ना, इसमें तो कोई समस्या नहीं है। अच्छा रुकिएगा, हाँ, और वहीं पे यदि अल्फा बराबर मैं ले रहा हूँ सपोज फोर पॉइंट नाइन नाइन नाइन, तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, ए फोर पॉइंट नाइन नाइन नाइन। इसको यदि मैं लिखूंगा कायदे से तो क्या हो जाएगा, ऑल रियल नंबर्स, ठीक, such that they are in between four point nine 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 and in between six, है ना, फोर पॉइंट नाइन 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 और सिक्स के बीच में आने वाले नंबर कैसे निकालेंगे इसको, तो ये आएगा फाइव, फाइव के जस्ट पहले कहीं ना कहीं पड़ा होगा फोर पॉइंट नाइन नाइन नाइन, और यदि जूम करोगे तो, तो इतने सारे नाइन है कि अपन सोच नहीं सकते, और यहाँ पे क्या सिक्स, तो ये सारे नंबर आ रहे हैं। हमें इनका क्या निकालना था, हमें इनका निकालना था find union of A alpha. तो यूनियन ऑफ जहाँ पे अल्फा इस इंटरवल में है फोर से फाइव में, ठीक, ए अल्फा, बताइए क्या लगता है आपको, क्या क्या आ रहा है। हर बार आप जरा ध्यान से देखो, है ना, यूनियन लेना है, यूनियन यानी कि इन सबका कलेक्शन, कलेक्शन लोगे तो ये सेट तो इसके अंदर कंटेन कर जाएगा, ये वाला सेट तो इसके अंदर कंटेन कर जाएगा, ये पूरा का पूरा सेट किसके अंदर कंटेन कर रहा है, इसके अंदर कंटेन कर रहा है, यानी कि हमारे पास फाइनल आंसर क्या आएगा, हमारे पास आएंगे all those x which are in between four and six, ठीक, ये आ गया। यानी कि कायदे से देखा जाए हमारा जो फाइनल आंसर आएगा कि union alpha belongs to interval four comma five A alpha is nothing but A four, उसका फाइनल आंसर क्या आएगा, ए फोर आएगा, है ना। बड़ा ही धांसू क्वेश्चन और अच्छा क्वेश्चन। तो देखिए ए अल्फा अपने आप में इस तरीके से करस्पॉन्डिंग सेट्स को निकाल के एक यूनियन बना दिया हमने। ये अपने आप में एक अलग सेट था, ये अलग सेट था, इनका क्या निकाल दिया, यूनियन। तो ये जो अल्फा वाली जब डेफिनेशन आती है तो किसी पर्टिकुलर करस्पॉन्डिंग सेट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है यूनियन, ठीक। बाकी वहां पे तो सेट ऑफ एन टर्म्स है ना, इनफाइनाइट टर्म्स भी होता है, इनफाइनाइट के लिए भी अब अपन देखेंगे, ठीक है ना। अच्छा, साथ में अपन कुछ देख लेते हैं क्या, properties of union of two sets, ठीक, पता ही होनी चाहिए ये और पता होंगी भी, ठीक। ये लेक्चर में ज़्यादा उतना नहीं एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि मुझे लगता है ये सभी को पता होगा। जैसे मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, है ना, है ना, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या रहता था, ए यूनियन बी बराबर बी यूनियन ए, इसी तरीके से होता था। अच्छा, इसका प्रूफ भी आपको पता होगा, याद दिला दे रहा हूं क्योंकि हमें एंड सेट्स के प्रूफ को देखना है। तो इसमें एल एच एस और आर एच एस वाली मेथड लगा करती थी। क्या करते थे कि आप एक्स को बिलोंग करवाते थे ए यूनियन बी में, फिर डेफिनेशन को ओपन करते थे एक्स बिलोंग्स टू ए या फिर एक्स बिलोंग्स टू क्या होगा बी, फिर इनको इंटरचेंज कर देते थे कि या तो वो बी में होगा या तो वो ए में होगा, ठीक। और यहाँ से आप बोल देते थे एक्स बिलोंग्स टू कितना, बी यूनियन ए। अच्छा, एलिमेंट आपने किस में बिलोंग करवाया था, ए यूनियन बी में, और बिलोंग किस में कर गया, बी यूनियन ए में। इसका मतलब एक सिंपल सी सेट थ्योरी की डेफिनेशन आपको याद आ रही होगी कि A union B is a subset of B union A, है ना। उसी तरीके से फिर हम यहाँ पे सिमिलरली हम क्या करते थे, हम ये करते थे कि एक बार आप वाई को बिलोंग करवाते हैं किसमें, बी यूनियन ए में, ठीक। यानी कि अब इसका ये आपने जो लिया होता था ये आपका एल एच एस हुआ करता था, और ये वाला आपका जो शुरू करने जा रहे हैं अपन ये हो रहा है आपका आर एच एस। तो यहाँ पे देखा जाए तो वाई बिलोंग्स टू कितना, बी, या फिर वाई बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा भाई साहब, ए। इंटरचेंज करेंगे तो y belongs to A और y belongs to क्या हो जाएगा हमारे पास, b। इसको जैसे ही सही से लिखेंगे डेफिनेशन के हिसाब से तो ये क्या हो जाएगा, y belongs to A union B। और हम बोल देंगे फिर से वही परिभाषा जो हमने यूज करी थी, ठीक, कि यहाँ पे इसका एलिमेंट लिया था और वो साबित हो गया इसका एलिमेंट, यानी कि भाई साहब जो b union A है बेसिकली सबसेट है किसका, a union B का। तो याद होगा इसके लिए क्या करते थे, ये हमारे लिए फर्स्ट इक्वेशन हो जाती थी, ये मेरे लिए सेकंड इक्वेशन हो जाती थी। तो इन दोनों को हम क्या कर देते थे, कंपेयर कर देते थे ना, है ना, या फिर ऑन बाय कंबाइनिंग, दोनों को क्या कर दिया, कंबाइनिंग। तो जब भी ऐसा होता है, है ना, जब भी ऐसा होता है कि दो सेट आपस में एक दूसरे के सबसेट होते हैं तो वो दोनों आपस में क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। तो hence A union B is equal to क्या हो जाएगा, बी यूनियन ए। ये प्रॉपर्टी नंबर वन। दूसरी प्रॉपर्टी सबको याद दिला दे रहे हैं, एसोसिएटिविटी, है ना। एसोसिएटिविटी क्या था भैया? एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी में आपको याद दिला रहा हूं मैं क्या कि ए यूनियन बी यूनियन क्या सी is equals to हुआ करता था A union B union C, इस तरीके से, ठीक। तो वही इसका पहले आप एल एच एस जैसे ही लेंगे, आप एक्स बिलोंग करा रहे हैं A union B union C में, तो एक्स बिलोंग्स टू पहले तो ए यूनियन बी में या फिर एक्स बिलोंग्स टू किसमें, सी में। यहाँ से आप देखते थे एक्स बिलोंग्स टू ए या फिर एक्स बिलोंग्स टू बी या फिर एक्स बिलोंग्स टू सी, है ना। सभी बच्चों को हमारे याद आ रही होंगी चीजें। अब इन दोनों को साथ में ले ले रहे हैं, एक्स बिलोंग्स टू ए और ये हो जाएगा x belongs to B union C. अच्छा, अब इन दोनों को साथ में ले लेंगे तो x belongs to A union B union C, इस तरीके से आ गया, ठीक। तो यहाँ पे इसका एलिमेंट था, इसका एलिमेंट साबित हो गया, तो हम क्या बोल देंगे भाई साहब कि A union B union C is a subset of A union B union C, ठीक। अब यहाँ पे मैं इतना नहीं प्रूव करूंगा, ठीक, ये आपके इलेवेंथ क्लास का है, तो सिमिलरली है ना हम एन सेट्स के लिए अभी ये ये काम करने वाले हैं, तो मैंने आपको यहाँ पे सिर्फ याद करा दिया कि कैसे करना है। तो यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं क्या कि A union B union C है ना, उसी को उल्टा लिख दे रहा हूँ, is a subset of A union B और यूनियन कितना सी। तो ये पहली इक्वेशन और ये दूसरी इक्वेशन, तो बाय कंबाइनिंग है ना, हम जैसे इन दोनों को कंबाइन करेंगे, बाय कंबाइनिंग हमें क्या मिल जाएगा भाई साहब कि A union B union C is equals to A union B union C, ठीक। इस तरीके से यहाँ पे हमें चीज़ें मिल जाएंगी। इसी तरह हमारे पास जो तीसरी प्रॉपर्टी होती है उस पर भी बात कर लेते हैं, कौन सी, आइडेम्पोटेंट, है ना, जिसको आइडेम्पोटेंट प्रॉपर्टी या लॉ बुलाते थे क्या कि A union A is equals to कितना ए। इसका तो बहुत ही सिंपल सा रहता था, याद होगा, है ना, इसमें तो बताने की जरूरत नहीं है कि एक्स बिलोंग्स टू क्या ए यूनियन ए, यानी कि ये तो कुछ ही नहीं है यार, ए या फिर ए में दोनों ही बातें सेम है, यानी कि एक्स बिलोंग्स टू क्या है सिर्फ ए है, है ना। इसका मतलब क्या है कि ए यूनियन ए क्या है basically is a subset of A. Similarly है ना, याद आ रहा होगा आपको, आपने सब किया है कि A is also subset of A union A, है ना। ये सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको समस्या देंगी, ये बात का ध्यान रखना ठीक। और ये आपको फर्स्ट और सेकंड को जैसे ही आप कंबाइन करेंगे बाय कंबाइनिंग, तो आपको मिल जाएगा जो आपने लिखा हुआ है बाय कंबाइनिंग टू, क्या मिल जाएगा कि A union A is equal to क्या ए, है ना। और फोर्थ प्रॉपर्टी हमारे पास जो होता है आइडेंटिकल लॉ या आइडेंटिटी लॉ, ठीक। आइडेंटिटी लॉ क्या था याद होगा कि ए यूनियन कितना फाइव, तो हमारे पास क्या आ जाएगा भाई साहब ए आ जाएगा। इसका भी सेम वे में प्रूफ है, है ना, क्या कि x belongs to A union phi, यानी कि x belongs to ए या फिर x belongs to phi, तो हमारे पास सिर्फ क्या बचेगा x belongs to ए। यहाँ से हम क्या बोल देंगे भाई साहब कि A union phi is basically subset of A. Similarly है ना, मेरे ख्याल से सबको प्रूफ याद आ रहे होंगे, A is subset of A union phi. तो ये आपके पास पहली क्वेश्चन, ये आपके पास दूसरी क्वेश्चन है ना, क्योंकि इलेवेंथ क्लास का है इलेवेंथ क्लास का मेरे को सिर्फ प्रूफ याद दिलाने थे कि किस तरीके से हम प्रूफ क्या करते थे, ताकि हम एन सेट्स के प्रूफ को भी देख पाएँ, ठीक। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, है ना, हम क्या बोल सकते हैं भाई साहब कि A union phi is equal to कितना, ए, ठीक। This is our final answer. इस तरीके से हमें अप्रोच करना है। अच्छा, जितने भी नए सब्सक्राइबर्स हमारे पास जुड़ रहे हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें यदि आपको और भी नए वीडियोस चाहिए तो। चलिए आगे बात करते हैं। ये रहा हमारे पास इंटरसेक्शन ऑफ मैनी सेट्स। अच्छा, ये जो हम बोल रहे हैं ना इंटरसेक्शन ऑफ मैनी सेट्स, इसका मतलब वही है कि इंटरसेक्शन ऑफ एन सेट्स, ठीक, जो हेडिंग डाली थी बिल्कुल शुरू में कंटेंट में, टॉपिक्स टू बी कवर्ड में ना, मैनी सेट्स का मतलब ये इंटरसेक्शन ऑफ एन सेट्स। तो क्या होगा, let A one, A two, A three dot dot A N are the sets. ये क्या हो गए, सेट्स हो गए। Then intersection is given by, किस तरीके से लिखते थे हम, इसका इंटरसेक्शन लिखने का तरीका हमारे पास होगा क्या कि ए आई लिखूंगा, ये इंटरसेक्शन आई की वैल्यू वन से लेके कहाँ तक, एन, इस तरीके से हम लिखा करते थे। इसमें आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक। और एक और कौन सा तरीका था कि वो simple A one intersection A two intersection A three, ये दोनों बातें एक ही लिखी हुई हैं, ठीक, यहाँ तक ए एन। अच्छा, इसका सेट बिल्डर फॉर्म है, तो पहले तो मैं इसकी डेफिनेशन भी याद दिला दूं क्या कि इंटरसेक्शन ऑफ टू सेट्स याद आ रहा हो सबको यदि तो, intersection of two sets A and B, मैं बोला ना पूरी सेट थ्योरी हम जल्दी जल्दी कवर करेंगे। Intersection of two sets A and B is defined as, कैसे डिफाइन करता था, is defined as the set of all those elements, है ना, set of all those elements which are in both A and B, जो कि दोनों में हुआ करते थे, ठीक। It is written as, कैसे लिखते थे हम इसको, A intersection B, जहां पे आपको पता है वेयर सिंबल, जो हमने सिंबल यूज किया है, है ना, is use to denote intersection, है ना, यूज टू डिनोट इंटरसेक्शन। अच्छा, तो सिंबल फॉर्म में कैसे लिखा करते थे, इन सिंबॉलिक फॉर्म, है ना, इन सिंबॉलिक we right, हम इसको लिखते थे क्या कि भैया A intersection B is given by set of all those x which are in A and as well as in B, है ना, इस तरीके से लिखते थे। अच्छा, इसके वही कुछ परिणाम कि यदि x A intersection B के अंदर है तो इसका मतलब ये है साफ साफ कि x A में भी है और x B में भी है। लेकिन यदि कहीं पे किसी ने ये बोला x is not in the common region A intersection B, इसका मतलब साफ ये है कि x या तो A में नहीं है, है ना, सॉरी, एक्स या तो ए में नहीं है या फिर एक्स बी में नहीं है, है ना। तो ये बिल्कुल अपोजिट हो जाता है, याद रखिएगा ना, यूनियन इंटरसेक्शन बिल्कुल अपोजिट बात हो जाती है, तो ये बात ध्यान रखना। अच्छा, तो इसका सेट बिल्डर फॉर्म है ना, सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखा जाएगा कि all those x which are in A I, अब यहाँ पे लिखा जाएगा for every set A I, for every set A I, है ना, वेयर या फिर फॉर I की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके एन तक। और यदि इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो शॉर्ट फॉर्म में लिखने का क्या तरीका होता है, x such that x belongs to A I, याद होगा फॉर ऑल या फॉर एवरी बोलते हैं हम इसको, है ना, for every I belongs to capital I, सभी के अंदर होना चाहिए, इस बात का हमें बहुत ही ध्यान रखना अनिवार्य है, ठीक। तो ये इंटरसेक्शन की कहानी भैया देख लीजिए, आपको यदि समझ में आई होगी, है ना, कोई दिक्कत नहीं हो तो। अच्छा, अब जैसे इसका एक एग्जांपल देख लीजिए, है ना, intersection of closed interval zero comma x, जहाँ पे एक्स हमारा रियल नंबर है और x should be positive, x should be positive, हमें एक्स पॉजिटिव ही लेना है। अच्छा, तो क्या लगता है देखिए, यदि इसको सॉल्व करते हैं ना, हम डायरेक्ट सॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले मैं ले रहा हूँ भैया पॉजिटिव लेना है तो एक मैं ले ले रहा हूँ जीरो और एक वन ले ले रहा हूँ, मेरे ख्याल से किसी को समस्या होगी नहीं। अच्छा, लेकिन साथ में ये भी तो लिया जा सकता है zero comma one by two, है ना, वन बाई टू भी तो आता है, x belongs to real number और जीरो से बड़ा है, ये जीरो से बड़ा। अच्छा, ये भी तो लिया जा सकता है zero comma one by four, है ना, ये भी तो लिया जा सकता है ना। तो and so on and so on, इस तरीके से कुछ भी लिया जा सकता है। आप कुछ भी ले लो, आप कुछ भी ले लो। यहाँ ले लिया मान लो मैंने जीरो और टेन की पावर टेन ले लिया, ये भी ले सकता हूँ, ठीक। इंटरसेक्शन रियल नंबर्स तो बहुत सारे हैं, कुछ भी ले लो यार, कुछ भी ले लो। अब बताओ क्या आएगा, इन सब का कॉमन रीजन आपको क्या लगता है, क्या दिख रहा है, जरा ध्यान से देखिए। जिस दिन इसमें और इसमें कॉमन की बात करूंगा, इन दोनों में कॉमन की बात कर रहा हूं, क्या लगता है कौन सा सेट सिलेक्ट होगा? तो ये टेन की पावर टेन है, यानी कि बहुत बड़ा नंबर है, तो जीरो और टेन की पावर टेन में और जीरो और वन में जो कॉमन रीजन आएगा वो ये खुद छोटा वाला सेट आ जाएगा जीरो कॉमा वन, है ना। तो इन दोनों में सबसे कॉमन जो आएगा वो जीरो कॉमा वन। अच्छा, इन दोनों में यदि कॉमन पार्ट देखा जाए तो कौन आ जाएगा, तो जीरो कॉमा वन और zero comma one by two में खुद zero comma one by two common part आ जाएगा। जीरो कॉमा वन बाय टू और जीरो कॉमा वन बाय फोर में कौन कॉमन आ जाएगा, तो आप बोलेंगे zero comma one by four common आ जाएगा। क्या लगता है धीरे धीरे नंबर छोटा होता जा रहा है कि नहीं छोटा होता जा रहा है? छोटा होता जा रहा है ना। पहले ये आपके पास वन था, फिर वन बाय टू हुआ, फिर क्या हो गया वन बाय फोर। पहले तो सबसे पहले टेन की पावर टेन था, तो धीरे धीरे ये जो नंबर है दिख रहा होगा, ये आपका जीरो पॉइंट फाइव कहलाता है, ये आपका जीरो पॉइंट टू फाइव कहलाता है, है ना। क्या लगता है धीरे धीरे नंबर किस ओर जा रहा है, जीरो की ओर जा रहा है। तो इतने सारे ब्लॉक्स में जब कॉमन नंबर निकल के आएगा तो वो निकल के आएगा सिंगलटन जीरो, ठीक, सिंगलटन जीरो।
ये बात ध्यान रखना, ठीक। ये अपने आप में काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक। देखिए भाई अगला, अच्छा हाँ, अब ये इसके लिए भी डेफिनेशन अपन लिख दे रहे हैं, पीछे लिख दे रहे हैं क्या, कि है ना इंटरसेक्शन के लिए if I is an index set, ये क्या है अपने आप में एक इंडेक्स सेट है ना। इंटरसेक्शन को लिखने के लिए इंडिविजुअल तरीका क्या होगा, index set and for any alpha belongs to I, for any alpha belongs to I corresponding ना, यहाँ पे लिख दे रहा हूं, we have corresponding set A alpha, हमारे पास क्या होता है, सेट ए अल्फा होता है। अच्छा, तो इनका इंटरसेक्शन भाई साहब है ना, ए अल्फा का इंटरसेक्शन, तो आप जानते हैं अल्फा बिलोंग्स टू क्या रहेगा, कैपिटल I. इसको लिखने का क्या तरीका होगा कि ऐसे एक्स है ना, x belongs to A alpha for every for every set A alpha with alpha belongs to capital I. ये इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखने का तरीका होता है, ठीक। तो उसी का क्वेश्चन पीछे दिया हुआ है ना, क्वेश्चन पिछले बार की तरह सेम ही है, बिल्कुल सेम है। तो याद होगा अपन ने इसको क्या किया था, अपन ने यहाँ पे पहले ए फोर लिया था, याद होगा है ना। ए फोर के लिए हमारे पास क्या हो गया था कि ऑल those x, ठीक, और ये सच that यहाँ पे क्या लिखा था, इस तरीके से अपन ने लिखा था, याद आ रहा हो तो, ठीक। और एक अपन ने लिया था फोर पॉइंट फाइव, ठीक, फोर पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे x belongs to set of real number such that ये लिख दे रहा हूँ फोर पॉइंट फाइव और ये ऐसा, और एक और ले ले रहे हैं अपन ए फोर पॉइंट नाइन नाइन nine है ना, तो यहाँ पे x is real number such that four point nine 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 और ये ऐसा, ठीक। अब लेकिन उन्होंने बोला है कि इसका क्या चाहिए, कॉमन पार्ट चाहिए। तो याद होगा इसका जब हमने डायग्राम बनाया था तो भैया ये आपका चार से छः बन रहा था, ठीक। और जब इसका डायग्राम बनाएंगे तो ये आपके पास यहाँ पे आएगा फोर पॉइंट फाइव से सिक्स ये, ठीक। अच्छा, जब इसका डायग्राम बनाएंगे तो आपको पता है यहाँ कहीं पे फोर पॉइंट नाइन नाइन, उसके बाद क्या आ रहा है सपोज फाइव और ये आपके पास सिक्स। तो इस बार रीजन क्या था, ये था, ठीक। ये तो रीजन आपने बना दिया। अब इन सब में आपको कॉमन क्या लग रहा है, आपको कॉमन दिख रहा है कि धीरे धीरे कॉमन जो रीजन है वो शिफ्ट होता जा रहा है, शिफ्ट होता जा रहा है, नहीं कि छोटा होता जा रहा है। अच्छा, फोर पॉइंट नाइन नाइन के अलावा कल को कोई ये भी बोल सकता है कि four point nine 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 dot dot, तो इसका मतलब x belongs to real number और यहाँ पे फोर पॉइंट नाइन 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 है ना।
डॉट डॉट इस तरीके से यदि मैं लिखूं समझाने के बेसिस पे, तो क्या लगता है ये जो डायग्राम होगा ये तो भी बिल्कुल यहाँ पे फाइव के जस्ट पहले ये four point nine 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 आ रहा होगा और यहाँ पे सिक्स। अरे इतनी बात तो समझ में आ रही है। तो क्या लगता है कॉमन रीजन आपको क्या दिख रहा है, फोर पॉइंट नाइन नाइन के जस्ट बाद कौन आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो इन सभी में जो कॉमन रीजन आने वाला है ना वो ये वाला रीजन है, कौन, फाइव से सिक्स के बीच का रीजन। तो हमारे को मिल गया क्या कि intersection of A alpha where alpha is in this interval four comma five, इसमें जो कॉमन रीजन है ना वो क्या है, वो इस तरीके से है कि x is such that x is between कहाँ से कहाँ तक, पाँच से छः के बीच में। इस बात का अपने को ध्यान रखना है। देखिए इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, आसानी से सॉल्व हो जाता है, कहीं पे भी कोई समस्या आती नहीं है, है ना। बढ़िया क्वेश्चन था ये। चलिए ये एक और क्वेश्चन है आपके पास, let A two is equal to two n, n belongs to natural number, A three इतना दिया हुआ है और ए फाइव इतना दिया हुआ है। फाइंड द इंडेक्स सेट. तो देखिए इंडेक्स सेट तो अपन पहले ही निकाल दे रहे हैं, है ना, इंडेक्स सेट आप पहले ही निकाल दे रहे हो। इंडेक्स सेट आई आपके पास आ रहा है, ये दिख रहा होगा, ये रहा टू, ये दिख रहा होगा आपको थ्री, ये रहा आपका फाइव, ये रहा इंडेक्स सेट। तो दो, तीन और पाँच। तो इस क्वेश्चन के लिए इंडेक्स सेट कितना है, दो तीन पाँच है। अच्छा, find union of A I, तो बताइएगा भैया union of A I, I belongs to capital I. तो यानी कि आपको इन सबका क्या निकालना है, यूनियन। इन सबका आपको क्या निकालना है, यूनियन। तो कैसे आ जाएंगे भैया, कौन से नंबर होंगे, तो ये लिख दे रहा हूं मैं, टू है ना, टू आएगा, थ्री आएगा, फिर फोर भी आएगा, फाइव भी आएगा, ठीक, और फिर सिक्स, सेवन नहीं आ सकता है ना, सेवन नहीं आएगा। फिर क्या आ जाएगा आपके पास, एट आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, है ना, टेन भी आ जाएगा, इलेवन नहीं आ सकता, ठीक, ट्वेल्व आ जाएगा, थर्टीन नहीं आएगा, फोर्टीन आ जाएगा, एंड सो ऑन। ये देखिए आपने निकाल दिया यूनियन, ठीक, इस तरीके से इसका यूनियन होगा। अच्छा, जिस दिन इसका कॉमन रीजन कोई बोलेगा, intersection I belongs to capital I और ये ए आई, तो कॉमन इनका कैसे निकालेंगे, सोच सकते हैं तो बताइए, इनका कॉमन रीजन कैसे निकालेंगे। तो कॉमन निकालने के लिए देखा जाए तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, वो निकलेगा कैसे, एलसीएम ऑफ टू, थ्री और फाइव, ये जब मैं निकाल लूँगा, इनटू में क्या चल रहा है, एन, सच that N क्या रखना पड़ेगा मुझे, नेचुरल नंबर, एन मुझे क्या रखना पड़ेगा, नेचुरल नंबर। तो दो तीन पाँच का मुझे क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा, इसमें तो कोई समस्या नहीं है। अच्छा, यदि नहीं है तो बताइएगा कितना आ जाएगा भैया, ये आ जाएगा आपके पास थर्टी एन है ना, दो तीन पाँच का कितना हो जाएगा, टू थ्री या सिक्स, सिक्स फाइव या थर्टी, तो thirty n where n belongs to set of natural number. तो ये आपने क्या निकाल दिया, इंटरसेक्शन ऑफ ए आई, ठीक, I belongs to capital I, ये आपका फाइनल रिजल्ट है। आप इसको ओपन भी कर सकते हैं। ऑब्वियसली बात है क्या आने वाला आपको पता ही है, तीस साठ इस तरीके से बढ़ता जाएगा ना, तीस साठ और नब्बे ऐसे बढ़ता जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखें तो अगला कॉन्सेप्ट अपना ना, फिर से question, consider the following infinite list of set. ठीक है, तो देखो यहाँ पे बोल रहा है कितना, ए वन आपको दिया हुआ है कितना, minus one zero one, A two आपको कितना दिया हुआ है भाई साहब, हल्की दिख रहा है माइनस टू जीरो और टू। ठीक है, ए थ्री आपको दिया हुआ है माइनस थ्री जीरो और थ्री, इस तरीके से बढ़ता जा रहा है। ऑब्वियसली बात है आपको यहाँ पे ए आई दिया हुआ है, ठीक, माइनस आई जीरो और आई। अच्छा, यदि इतनी बात समझ में आ गई तो बहुत ही सिंपल है, आपको इसका क्या निकालना है, यूनियन ऑफ this set, है ना, वेयर I belongs to, है ना, I belongs to, sorry I belongs to नहीं, I is equals to one two कहाँ तक ले रहे हैं अपन, एन नहीं इनफाइनाइट ना, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं ना, ये भी आपका नोटेशन है। तो बताइए क्या आ जाएगा भाई साहब, ये आ जाएगा भाई साहब सेट ऑफ इंटीजर्स। ध्यान से देखिए सारे इंटीजर्स आ गए, सारे इंटीजर्स आ गए, जीरो तो सब में कॉमन है और सेट थ्योरी के हिसाब से एक नंबर को एक ही बार लिखा जा सकता है, उसको रिपीट किया नहीं जा सकता। अच्छा, यदि इसका इंटरसेक्शन देखें, आई बराबर one to infinite A I, इन सब में कॉमन क्या है, साफ साफ दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है, वो क्या है, जीरो। देखिए तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आसानी सॉल्व हो गया। ठीक, चलिए आगे बढ़े। मैं बोला ना हमने पहला लेक्चर इसको इस तरीके से जल्दी जल्दी किया काम कि हमारा ही काम हो जाए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्या, डी मॉर्गन्स लॉ का जनरलाइजेशन। लेकिन इससे पहले अपन आगे बढ़े तो अपने को एक चीज़ और कर लेना चाहिए यहाँ पे लगे हाँ, क्या कि आपने जैसे उसकी देखी थी प्रॉपर्टीज, तो ये हमारे पास एक और चीज़ है ना, इसको प्रूफ आप स्वयं कर लीजिएगा। Properties of intersection of two sets सभी को याद होंगी, ठीक, और इनके प्रूफ आप स्वयं लिख लेंगे। क्या क्या थी है ना, पहली प्रॉपर्टी क्या, कम्यूटेटिव, ठीक, क्या था कि ए इंटरसेक्शन बी करिए या तो बी इंटरसेक्शन ए करिए, बात एक ही है, है ना। अच्छा, दूसरा हमारे पास क्या था, एसोसिएटिविटी, ठीक, इसमें A intersection B intersection C किसके बराबर होता है, A intersection B intersection C के बराबर होता है। तीसरी प्रॉपर्टी आपकी क्या थी, आइडेम्पोटेंट, है ना, इसमें भी वही प्रॉपर्टी है, आइडेम्पोटेंट क्या कि A intersection A is equals to कितना, ए। और फोर्थ प्रॉपर्टी आइडेंटिटी, है ना, आइडेंटिटी क्या, ए इंटरसेक्शन कितना, phi is always what, phi. तो ये चार है, है ना, प्रूफ इनके जो होंगे आप खुद ही कर सकते हैं, do by your self. ठीक, मेरे ख्याल से इसमें किसी को समस्या नहीं है। चलिए अब करते हैं डी मॉर्गन्स लॉ। अब अपनी वो डेफिनेशन देख लेते हैं अपन, ठीक, ये यहाँ पे देखिए, अच्छा याद होगा पहली बात तो डी मॉर्गन्स लॉ का सिंपल वाला है ना, फॉर टू सेट्स है ना, उसका प्रूफ वगैरह हम नहीं देखेंगे, वो आप खुद ही देख लीजिएगा। क्या कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, A complement intersection B complement, और उसी तरीके से ए इंटरसेक्शन बी का यदि कॉम्प्लीमेंट होता है तो हम क्या बुला सकते हैं, A complement union B complement, है ना। ये डी मॉर्गन्स लॉ था, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है। हमें इसका जनरलाइजेशन पे बात करनी है। जनरलाइजेशन है तो लेट ए आई है ना, such that I belongs to capital I be an index family of subset of universal set U, ठीक। Then then हम क्या लिख सकते हैं भाई साहब, इस तरीके से लिखेंगे ए आई, ठीक, और यहाँ पे ले लिया यूनियन ना, जहाँ पे I belongs to capital I का कॉम्प्लीमेंट किसके बराबर होगा भाई साहब, ये रहा अपना intersection I belongs to capital I, यहाँ पे लिखूंगा ए आई का कॉम्प्लीमेंट, ठीक। ये आपका पहला, और दूसरा क्या भाई साहब कि यदि इसी का उल्टा कर दें, intersection I belongs to capital I A I complement, ये किसके इक्वल होता है भाई साहब, ये इक्वल होता है आपके पास union I belongs to capital I, ठीक, कैपिटल I, यहाँ पे क्या आ जाएगा ए आई का कॉम्प्लीमेंट, ठीक। ये दो फंडामेंटल रूल्स हैं जो हमें अप्लाई होते हैं भाई साहब, ध्यान रखिएगा, इसमें कहीं पे भी समस्या होनी नहीं चाहिए। इसको पढ़ते क्या है, इसको पढ़ते क्या है, इस पूरी चीज़ को पढ़ेंगे क्या कि हम इसको पढ़ेंगे complement of union of index family of, है ना, index family, complement of union of index family is equal to intersection, is equal to intersection of their complements, ठीक। ये इसकी डेफिनेशन होती है। जैसा लिखा है ये थ्योरी में है और ये सिंबल के फॉर्म में है। इसको क्या पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे कॉम्प्लीमेंट, है ना, complement of intersection of index family of index family is equal to union of their complement, ठीक, इस तरीके से। इसके चलो प्रूफ देख लेते हैं, प्रूफ कैसे होगा ना। तो पहले वाले का प्रूफ देख लेते हैं अपन, ठीक है। यहाँ पे देख ले रहे हैं क्या था, union of I belongs to capital I A I है ना का whole complement is equals to intersection I belongs to capital I, यहाँ पे ए आई का सेपरेट कॉम्प्लीमेंट, ठीक। अच्छा, कैसे करेंगे, वही तरीका एल एच एस और आर एच एस मेथड है ना। एक्स को बिलोंग करवा रहे हैं किसमें, पहले वाले सेट में, U I belongs to capital I और यहाँ पे ए आई का कॉम्प्लीमेंट, ठीक। यदि ऐसा है तो या खुद ही सोचिएगा एक्स कहाँ पे बिलोंग कर रहा है, यूनियन ऑफ ए आई के कॉम्प्लीमेंट में, यानी कि ऑब्वियस सी बात है एक्स कहाँ बिलोंग नहीं करेगा, एक्स बिलोंग नहीं करेगा यूनियन ऑफ ए आई में, यूनियन ऑफ ए आई में नहीं होगा। यदि वो कॉम्प्लीमेंट में है तो ए आई के कॉम्प्लीमेंट में नहीं होगा, ठीक। अच्छा, यदि ऐसा, और ये लिख दे रहा हूँ I belongs to capital I, इसका मतलब यदि यूनियन में नहीं है तो X is not in, X is not in any A I for each I belongs to capital I. तो यदि वो यूनियन में ही नहीं है तो यूनियन में नहीं है यानी कि किसी भी ए आई में नहीं होगा, किसी भी आई के लिए जो कि कैपिटल I का है उसमें कहीं पे भी ये पाया नहीं जाएगा। तो इसका मतलब एक्स कहाँ पाया जाएगा, तो एक्स पाया जाएगा ए आई के कॉम्प्लीमेंट में। एक्स कहाँ पाया जाएगा, ए आई के कॉम्प्लीमेंट में पाया जाएगा for each I belongs to capital I, इन सभी के लिए। और यदि इसका मतलब यह है कि सभी में पाया जा रहा है ए आई के कॉम्प्लीमेंट में, यानी कि उनके इंटरसेक्शन में भी पाया जा रहा है, ठीक, जहाँ पे I belongs to capital I सभी में पाया जा रहा है भाई साहब। तो जरा ध्यान से देखिए अपन ने क्या साबित कर दिया कि union of I belongs to capital I A I का whole complement is subset of intersection I belongs to capital I, ठीक, और ए आई का कॉम्प्लीमेंट। ये आपने पहली चीज़ साबित कर दी। फिर इसी को याद होगा, ये तो आपने क्या लिया था, एल एच एस लिया था बेटे, ये अपन ने एल एच एस लिया था। फिर क्या लेते थे, आर एच एस, ठीक, फिर आर एच एस क्या कि लेट y belongs to, अब इसमें बिलोंग कराएंगे intersection of A I complement, यहाँ पे I belongs to capital I, ठीक, y इसके इंटरसेक्शन में है, यानी कि यदि इंटरसेक्शन में यानी कि y तो सभी ए आई में है, y तो ए आई के सभी कॉम्प्लीमेंट में है, ठीक, सभी कॉम्प्लीमेंट में है, यानी कि for each I belongs to capital I सभी में। यदि ऐसा है सभी के कॉम्प्लीमेंट में है तो हम क्या बोलेंगे, कहाँ पे नहीं होगा, फिर वो ए आई में नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता। For each I belongs to capital I कहीं नहीं होगा। यदि किसी भी ए आई में नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है उनके यूनियन में भी नहीं आ सकता फिर तो, ठीक, किसी भी ए आई में नहीं है ना, यानी कि उनके यूनियन में भी नहीं है। अच्छा भैया यूनियन में भी नहीं है तो अब क्या लिख सकते हैं भैया अपन, अब अपन ये लिख सकते हैं कि यदि यूनियन में नहीं है, यूनियन में नहीं है तो कहाँ पे होगा, तो ये जो union of A I, I belongs to capital I है, इसका मैं क्या ले लूँ, कॉम्प्लीमेंट, तो वो इसमें होगा। तो देखिए अपन ने क्या साबित कर दिया भाई साहब कि ये जो लिखा था intersection I belongs to capital I और ये ए आई का complement is basically subset of union I belongs to capital I A I का होल कॉम्प्लीमेंट। ठीक, ये आपके पास फर्स्ट इक्वेशन और ये आपके पास सेकंड इक्वेशन, जरा ध्यान से देखिए दोनों एक दूसरे के क्या हो गए हैं, सबसेट। तो from first and second, from first and second result hold, result क्या करता है, होल्ड करता है। ठीक, अच्छा जो दूसरा वाला केस है, है ना, सेकंड केस कौन सा, ये वाला, ये आप खुद कर लीजिएगा, आप जैसे मैंने ही बताया do by your self, ये आपके लिए होमवर्क में है। ठीक, प्रैक्टिस करेंगे आपसे बन जाएगा। ठीक, आशा करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा। मैंने आपका बिल्कुल भी यहाँ पे समय वेस्ट नहीं किया है। और अगला लेक्चर आपको चाहिए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब यहाँ से करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक, कि आपको अगला लेक्चर चाहिए। जल्द से जल्द हम आपके पास लेक्चर आएंगे, जितनी जल्दी लाइक्स बढ़ेंगे, जितनी ज़्यादा शेयर होगी, हम लोग आपके पास वो लेक्चर्स बहुत जल्दी पहुँचा देंगे। चलिए, thank you.